आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे आस्क योर क्वेश्चन सीरीज के क्वेश्चन नंबर 50। असमानुसुर रहमान जी का प्रश्न है, बीपीसीएल में 400 का कॉल दो लॉट होल्ड करूं या सेल, मैं असम से रह। तो रहमान जी, सबसे पहले मैं आपसे क्षमा चाहता हूं, आपका क्वेश्चन हम कल आंसर नहीं कर पाए थे। आई होप आपने हमारा पुराने वाला वीडियो देखा है। सिमिलर क्वेश्चन हमसे एक और हमारे दर्शक ने पूछा था, पर क्योंकि आपका क्वेश्चन लेजिटिमेट है तो हमने इसको भी सिलेक्ट किया है। हम आपके क्वेश्चन को आंसर कर रहे हैं। ये पहले दर्शकों को समझा दें इस क्वेश्चन का क्या मतलब है। कुछ दर्शकों को शायद ये क्वेश्चन डायरेक्टली नहीं समझ में आएगा। सी का मतलब होता है कॉल। इन्होंने 400 की स्ट्राइक प्राइस की कॉल के दो लॉट खरीदे हुए हैं। इनको क्या करना चाहिए अभी यहाँ पर, ये असम से है। तो हम इसको पहले दो हिस्सों में बांटेंगे। पहले बीपीसीएल का अंडरस्टैंडिंग करेंगे कि टेक्निकल लेवल पर क्या चल रहा है इसमें, साथ ही साथ फंडामेंटल वैल्यूएशन करेंगे और फिर आपके पर्टिकुलर क्वेश्चन को देखेंगे कि जो आपने इस मंथ की 400 की कॉल ली है दो लॉट, उसका क्या ऑप्शन बन सकता है आपके पास। Options are very risky, I hope you understand what you have done. तो हम उसकी बात करते हैं। सबसे पहले अगर इसका चार्ट देखें तो ये देखिए, जो इसका चार्ट पे इसने 30 सितंबर को एक बड़ी लंबी बार बनाई है। उसका रीजन क्या था? क्योंकि इनकी प्राइवेटाइजेशन फिर से डिले हो गई है। प्राइवेटाइजेशन की बात चल रही है, पर कोविड के चलते हुए कोई लोग नहीं आ चुके हैं, उसकी डिटेल हम आगे बात करेंगे, तो उसकी वजह से उसका एकदम प्राइस नीचे गिर गया है। तो अब इसमें हो क्या सकता है, अगर हम यहाँ पर इनकी कॉल निकालें तो देखिए बीपीसीएल 20 अक्टूबर है 400 का कॉल, ये इनकी कॉल। अभी इसका प्राइस पांच रुपए के आसपास चल रहा है। अब हमें रहमान जी, हमें ये नहीं पता है आपका प्राइस कितना है, तो हम यहाँ पर एवरेज प्राइस निकाल के आपको बताते हैं और फिर देखेंगे कि अज्यूम करते हैं कि इनका प्राइस उतना है। तो जब से इसमें एक्टिव ट्रेडिंग शुरू हुई है उसका एवरेज प्राइस करीब करीब छब्बीस रुपए है। अब हमें मालूम नहीं है इन्होंने इतने हाई लेवल पर खरीदा है कि नहीं खरीदा है। इसको थोड़ा कम कर देते हैं क्योंकि ये ज़्यादा टाइम जो एक्टिविटी होती है, जो वॉल्यूम ज़्यादा है वो यहाँ पर एक्टिव वॉल्यूम। तो हम सिंपल बात करते हैं, मान लीजिए जो एक्टिव वॉल्यूम शुरू है वो यहाँ से शुरू हुआ है तेईस तारीख से, तो इनका प्राइस, और चाहे तो आप एक दिन पहले भी ले लेते हैं बाईस तारीख, तो ये इनका प्राइस मान लेते हैं कि इनका प्राइस करीब करीब बारह रुपए के पास एवरेज प्राइस। तो अब इसमें होगा क्या कि जब इनका प्राइस बारह रुपए है तो इनको इफेक्टिवली प्रॉफिट करने के लिए, और चार सौ की स्ट्राइक प्राइस है, इनको प्रॉफिट करने के लिए जो इसका प्राइस है वो चार सौ बारह रुपए होना चाहिए। अब चार सौ बारह एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह से काम करेगा।
क्यों? देखिए सुपर ट्रेंड के बेसिस पर ये एक सेल सिग्नल बनाया हुआ है और सेल सिग्नल भी नीचे को गिर रहा है और इसका जो रेजिस्टेंस उसके हिसाब से चार सौ पाँच रुपए का है। तो आपको प्रॉफिट आने के लिए 412 का लेवल आने के लिए, आपको प्रॉफिटेबल होने के लिए या आपको ब्रेक इवन होने के लिए इसको 412 तक जाना चाहिए, तो बंद होते होते, जो कि अभी के लिए इसके अपहिल टास्क लग रहा है। सबसे पहले तो इसको जो सबसे मेन रेजिस्टेंस रहेगा 387 का रहेगा। अगर उसने किसी तरह से इसको तोड़ भी दिया तो अगला रेजिस्टेंस रहेगा करीब करीब 394 का और उसके बाद में अभी के हिसाब से चार सौ छह रुपए का रेजिस्टेंस। तो तीन रेजिस्टेंस हैं जो इसको बहुत मेहनत से पार करने पड़ेंगे। यहाँ पे इसकी उम्मीद कम है कि ये अक्टूबर मंथ में चार सौ बारह रुपए क्रॉस कर पाए। बेस्ड ऑन our होने को हो सकता है, हम मना नहीं कर रहे हैं, पर ये हम अपनी ओपिनियन बता रहे हैं based on the technical and fundamental valuation of this company. ये 412 को क्रॉस करने में लगेगी। अब अगर यहाँ पर देखें इनका जो प्राइस है आज, आज एक बहुत अच्छी डॉजी कैंडल बनी है जो पिछली कैंडल के ऑल अंदर है, तो ये यहाँ से अनडिसिसिव है अभी। हो सकता है शॉर्ट टर्म के लिए 345 का एक बेस बन गया है, यहाँ से अब ऊपर जाने की कोशिश करें, या फिर अगर ये ऊपर को जाने को फेल होता है तो फिर यहाँ से कोशिश करें। दोनों पॉसिबिलिटी बन सकती है। डॉजी कैंडल का मतलब सिंपल होता है कि वो डिसीजन। चलिए अब आगे चलकर कुछ इसकी फंडामेंटल वैल्यूएशन देखते हैं। तो अगर मार्केट कैप देखें तो 87,000 करोड़ की मार्केट कैपिटलाइजेशन है, अच्छी हेल्थी कैपिटलाइजेशन है। आपको अगर इसमें स्टॉक को खरीदना है किसी को तो 5% का आपका पोर्टफोलियो। हम टेलीग्राम चैनल पर भी हैं, चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं। Please consult financial adviser. जैसा हमने बताया ऑप्शन में रिस्क बहुत ज़्यादा होते हैं। ऑप्शन की अगर आप काम करते हैं तो आपके ऑप्शन के सारी पीक्स पता होनी चाहिए, बीटा क्या है, गामा क्या है, वेगा क्या है, उन सबको जाने के बगैर, और इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी क्या है, आपका इंटरेस्ट कितने पे कैलकुलेट कर रहे हैं आप, इन सब के बगैर आपको ऑप्शन में, हम खुद से निफ्टी के फ्यूचर और ऑप्शन, बैंक निफ्टी के फ्यूचर और ऑप्शन में बहुत एक्टिवली ट्रेड करते हैं और हम पिछले करीब करीब तेरह सालों से ये काम कर रहे हैं, इसलिए हमें एक्सपर्ट नॉलेज है, एक्सपर्ट व्यू है, और तब भी हम गलती करते हैं। अब हमें रहमान जी आपका पता नहीं है आपको कितनी नॉलेज है, कितना आपने इसमें काम किया है, बट हम अज्यूम कर रहे हैं कि आपको फेयर नॉलेज है, पूरी ज़्यादा नॉलेज नहीं है, पूरा ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, इसलिए आपको आगे फ्यूचर में ऑप्शंस पे मत मत काम कीजिए। वो पैसा आप बचा के रखिए अपना, उससे अच्छा है आप कम से कम पाँच शेयर खरीद लीजिए बीपीसीएल के उतने प्राइस में, आप इतने सारे मत खरीदिए। धीरे धीरे पैसा आपका बड़ा होगा, तब जाके आप आराम से काम हैं। अभी इस ऑप्शन में बहुत रिस्की, इसमें जो प्रीमियम होता है वो हमेशा धीरे धीरे घटता जाता है। आपने अभी शायद बारह रुपये का प्रीमियम दिया हुआ है, वो धीरे धीरे कम होकर पाँच हो जाएगा, फिर जाते जाते मंथ के एंड में वो शायद एक या दो रुपये हो जाए आखिर के। तो ये एक बहुत ही रिस्की स्ट्रेटजी होती है, इसको एज अ हेजिंग की तरह से यूज़ किया जाता है।
कुछ लोग इसको इनकम की तरह से भी यूज़ करते हैं, बट इनकम में उसका बहुत डिफिकल्ट है as a new investor option से इनकम। आप प्लीज़ हमारी बात समझिए, हम आपको अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पर बोल रहे हैं, ऑप्शंस में मत काम कीजिए। अब आगे की क्या स्ट्रेटजी होगी वो हम आपको बताते हैं, पर उससे पहले जरा इसका फंडामेंटल एनालिसिस कंप्लीट करते हैं। तो अगर इसकी सेल्स फिगर देखी जाए तो जून के क्वार्टर में जैसा एक्सपेक्टेड था सेल्स नीचे आ गई है, 68,000 करोड़ की बजाय 37,000 करोड़ हो गई है, और जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो करीब करीब दो सौ, दो हज़ार करोड़ की रह गई है, जो कि अच्छी है क्योंकि उन्होंने एक्सपेंस को कंट्रोल किया है अपने क्वार्टर के कंपैरिजन में सबसे ज़्यादा प्रॉफिट। अब प्राइवेटाइजेशन जैसा आपको बताया है ये एक बार फिर से डिले हो गया है। इसमें बाहर के डेलीगेट आने हैं, विदेशी कंपनीज के मैनेजर्स और इंजीनियर्स आएंगे, वो यहाँ पर उनके रिफाइनरी फैसिलिटी देखेंगे, यहाँ पर देखेंगे कि आगे का क्या काम हो सकता है, तो वो सब देख के उनकी सप्लाई चेन कैसी है वो सब देख के उसके बाद इसको कंफर्म करेंगे और अपना सबमिट, बिड सबमिशन करेंगे। कोविड की वजह से वो सब डिले हो रहा है, तो इसकी वजह से उन्होंने इसको भी अपना प्रोसेस को डिले कर दिया। अब नई डेट जो आई है नवंबर सिक्सटीन्थ है, रिक्वेस्ट फॉर सबमिशन सबमिट करने। दोस्तों हम लोग जैसा हमने बताया निफ्टी बैंक निफ्टी की एक्टिव सर्विस आठ हज़ार रुपये पर मंथ में आपको दे सकते हैं। आपको ये सर्विस चाहिए तो आप मेल ड्रॉप कर सकते हैं। अब अगर बीपीसीएल के हम प्रमोटर स्टेक होल्डिंग देखें तो करीब 53% के आसपास प्रमोटर की होल्डिंग है। वहीं पे डीआईआई ने म्यूचुअल फंड ने भी इसको 13% होल्ड किया है, इंश्योरेंस ने भी होल्ड किया है और एफआई के पास भी 11%। काफी अच्छी होल्डिंग है बीपीसीएल की। रिटेलर आप और हम जैसे लोग महज 3% है। दोस्तों इस ये अच्छी कंपनी है, जब प्राइवेटाइजेशन होगी तो इस ये एकदम रॉकेट बन जाएगा। आपको अभी बहुत अच्छा टाइम है स्टॉक। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा। अब हम चलकर फिर से रहमान जी के पोजीशन की बात करते हैं कि कहीं कोई पैरामीटर ऐसा है जो इसको बता रहा है कि आगे जा सकता है। तो देखिए बुलिंजर बैंड आपको बता सकता है जब ये एक्सपेंड हो रहा है तो यहाँ से अगर वापस रिट्रेस करेगा तो इसका रेजिस्टेंस क्या हो सकता है। तो उसके आज की तारीख के हिसाब से 395 भी इसका रेजिस्टेंस बन रहा है। अगर ये किसी हिसाब से 2-4 दिन में ऊपर जाने की कोशिश करता है और इसने 361 लेवल को क्रॉस किया है क्लोजिंग बेसिस पे, तो हो सकता है ये आगे ऊपर जाए और आपकी प्राइस थोड़ी सी बढ़ के मिलेगी। पर इसको 361 का लेवल क्रॉस करना बहुत ज़रूरी है। और हमारी जी अगर इसको ऊपर जाना है तो 361 के बेसिस पर इसको क्लोजिंग बेसिस पर इसको क्लोज करना। तब तक अगर क्लोज नहीं करता है तो आपकी प्रीमियम घटती ही जाएगी जैसा। अब अगर इसका हम मैकडी भी देखें तो मैकडी के बेसिस पर भी इसने सेल सिग्नल जनरेट किया हुआ है जो कि एक नेगेटिव व्यू बना रहा है। पर और अगर आप सिंपलिस्टिक मीडियन प्राइस भी देखेंगे, मीडियन के प्राइस बेसिस पर भी इसने नया लो बनाना शुरू कर दिया है, जो कि एक हेल्दी साइन नहीं है स्टॉक में। अगर किसी तरह से इसने 380 का मीडियन का प्राइस कर रहे हैं, ये प्राइस का लेवल नहीं है दोस्तों, ये, ये लाइन चार्ट नहीं है, मीडियन प्राइस है। अगर किसी तरह से इसने मीडियन प्राइस 380 का क्रॉस कर दिया नीचे, फिर फर्दर डाउन।
तो चार्ट पर थोड़ा सा वीक लग रहा है, इसलिए कॉल में ज़्यादा फायदा की नहीं है। अज्यूम कर रहे हैं आपका प्राइस बारह रुपये के आसपास है, अगर प्राइस थोड़ा कम है तो अच्छी बात है, पर अनफॉर्चुनेटली रहमान जी आपको हमें बोलना पड़ रहा है कि शायद आपको बारह रुपये का मिलेगा इस नहीं, आपको थोड़ा सा समझना है ऑप्शन की स्ट्रेटजीज, तब जाके ऑप्शन में काम कीजिए। अगर आप ऑप्शन की स्ट्रेटजी नहीं समझते हैं तो हम एडवाइस करेंगे और विनम्र निवेदन है आपसे, आप सभी रिटेल दर्शकों से कि अगर आप ऑप्शन को नहीं समझते हैं प्लीज़ उसमें काम मत कीजिए अनलेस अनटिल आप प्रोफेशनल। ये हमारी सलाह रहेगी। आप अपना प्रॉफिट, अपना लॉस जितना मिनिमम कर सकते हैं अगले दो दिन का इंतजार कीजिए। अगर किसी तरह से इसका प्राइस जैसा हमने बताया 361 के क्रॉस हो जाता है तो आप इसको होल्ड कर सकते हैं और अपने अबव प्राइस के आने पर बेच सकते हैं। और जैसे ही आपका प्राइस आए, आपको अगर पाँच परसेंट भी रिटर्न मिल रहा है, बगैर कुछ बोले इसको क्लोज कर दीजिएगा। अब अगर इसमें देखें कि आप इसमें करते कैसे काम है, तो देखिए सिंपल है। अगर आप इसमें खरीदेंगे तो ये ऑप्शन की ट्रेड आपको बता देगा कि इसकी क्वांटिटी जो है इन्होंने 1800 ली हुई है। दो लॉट खरीदे हैं, 3600 क्वांटिटी खरीदी हुई है इन्होंने यहाँ पर 3600। तो अगर आप सिंपली भी बात करें, करीब करीब दस रुपये भी एवरेज माने तो छत्तीस हज़ार रुपये इन्होंने इन्वेस्ट, तो काफ़ी बड़ी क्वांटिटी है। हम आपसे अगेन विनम्र निवेदन करते हैं, इतना पैसा इतनी लंबी लॉन्ग कॉल में मत डालिए। I am not sure, ये हमारे को दूसरा क्वेश्चन आया है, अब हमें पता नहीं है क्या C N B C TV पर आवाज़ पर ये किसी ने बताया था कि इसकी कॉल खरीद लीजिए, क्योंकि अगर दो लोगों ने एक क्वेश्चन पूछा है तो डेफिनेटली कहीं से ना कहीं से कॉमन लोगों को इन्फॉर्मेशन मिली है, और ये हम क्षमा चाहते हैं, पर ये थोड़ा सा गलत पोजीशन है, आपको यहाँ से अपनी पोजीशन जल्दी से कवर करनी है, लॉस मत रखिए। अगर प्राइस तीन, अगर स्पॉट प्राइस इसका 360 के ऊपर जाता है तो हो सकता है आपको आपका प्रॉफिट मिल जाए, वरना बहुत मुश्किल ऊपर ज़्यादा सस्टेन करना और मंथ एंड तक जाते जाते 400 तक थिंक इट इज. दोस्तों आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा, लाइक कीजिएगा। इसका बीपीसीएल का अगर आप होल्डिंग कर रहे हैं तो continue hold as a stock. हमारा तीन साल का टारगेट लॉन्ग टर्म के लिए नौ सौ रुपए का है इसका। अपना समय देने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आशा करता हूं आप यहां पर सीख रहे हैं। जय हिंद, जय भारत।